नागोर में लोकसबा चुनाव को लेकर जिला निर्वाषन अदिवी भाग ने तयारियाँ वो पूरण कर ली है नागोर जिले में दो लोकसबा शैटरों के वजब से इस बार दोशरणों में चुनाव संपन होँगे जिला निर्वाशन अधिकारी ने दिनेश कुमार यादव ने बताया कि नामांकन प्रकडिया 10 अप्रेल से शुरू होकर 18 अप्रेल तक चलेगी नागोर लोकसबा से नामांकन भरने वाले प्रतियाशी 11 बजे से 3 बजे की बीच अपना नामांकन पतर सौप सकते हैं और नामांकन प्रकडिया के दोरान 13-14 वा 17 अप्रेल को राज की अवकाश की वजे नामांकन पतर जमा नहीं करवाय जाएंगे और वहीं 20 अप्रेल को प्रतियाशियों के नामांकन पतरों के स्क्रिनिंग और उनके साथ जांच होगी प्रतियाश्यों को नाम वापस लेने की 22 अप्रेल निर्धारित की गई है ये तारीक और साथ ये भी बताया गया कि जिले में 2506 मतदान बूत बनाए गए और वहीं 1971 मतदान के इंदर नागोर लोकसबक शेतर में और 535 मतदान के इंदर राजसमांद संसिद एक शेतर में बनाए गए लोकसबक शेतर में 19,13,046 मतदाता है